नमस्कार दोस्तों, मैं प्रकाश आपका फिर स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Prakash Rangwala में। दोस्तों, अगर आप लोग अपने घर को पेंट कराना चाहते हैं और एक मिड रेंज का पेंट चाहते हैं, ना बहुत महंगा ना बहुत सस्ता, मिड रेंज में कौन सा पेंट बहुत अच्छा होता है उसके लिए आज हम लोग बात करेंगे। जी हाँ दोस्तों, मेरा नाम प्रकाश है और मैं अपना यूट्यूब चैनल चलाता हूँ पेंट से रिलेटेड, पेंट कंपनियों से रिलेटेड और पेंट कंपनियों के प्रोडक्ट के बारे में बताता हूँ। चलिए शुरू करते हैं अपना आज का व्लॉग। आज हम लोग बात करने चल रहे हैं दोस्तों, ड्यूलक्स पेंट की एक मिड रेंज की रेंज आती है प्रॉमिस। प्रॉमिस में कई वेरिएंट आते हैं, बट आज हम लोग बात करने चल रहे हैं प्रॉमिस सीन के बारे में। प्रॉमिस सीन ड्यूलक्स का एक मिड रेंज का प्रोडक्ट है। शाइनिंग के साथ साथ ये इकोनॉमी भी प्रोडक्ट पड़ता है और थोड़ा सस्ते में अच्छा प्रोडक्ट माना जाता है। ये उसका डिब्बा है, पहला प्रॉमिस सीन एक्सटीरियर, ये उसका डिब्बा है, इस तरीके से उसकी पैकिंग आती है। और प्रॉमिस सीन इंटीरियर अंदर के लिए अलग आता है और बाहर के लिए अलग आता है। दोस्तों, बहुत से लोग ये सोचते हैं कि हम अपना घर हर चार पाँच साल में एक बार पेंट करा दिया करें, और जाहिर सी भी बात है कि घर की पेंटिंग जो है वो चार से पाँच साल में एक बार करा देनी चाहिए, क्योंकि इसमें क्या होता है कि आपकी एक तो प्लास्टर की लाइफ बन जाती है, घर में जो भी टूट फूट होता है उसकी रिपेयरिंग हो जाती है, और चार पाँच साल में एक बार घर आपका मेंटेन के लिए, मेंटेनेंस के लिए मांगता ही है। उसके लिए बहुत महंगा पेंट अगर हम करा देते हैं, मान लीजिए हमने बहुत महंगा बारह साल, दस साल, सात साल वाला पेंट हमने करा दिया जिसमें वारंटी रहती है, तो इतने साल हमें पेंट कराने की ज़रूरत नहीं पड़ती। कई जगह होता है कुछ जगह प्लस सीलन से उखड़ने लग जाता है, कुछ जगह की दीवार हमारी ख़राब होने लग जाती है। तो उन सब चीज़ों के लिए लोग सोचते हैं कि कुछ ऐसा पेंट मिले जो कि कम बजट में भी हो और उसकी परफॉर्मेंस भी अच्छी हो। तो दोस्तों, ये जो प्रॉमिस सीन है ये वाकई इसमें, इस कैटेगरी में एकदम फिट बैठता है। ये कम बजट में भी है और इसकी परफॉर्मेंस भी अच्छी है। फिनिश इसकी बेहतरीन आती है, शीन फिनिश आती है जो कि नॉर्मल पेंट के मुकाबले काफ़ी अच्छी है। Rich brightness colour, brightness colour, bright colour इसका आता है। कंपनी का एक इसमें एक फार्मूला डाल रखा है, इसमें ब्राइट ग्लो, मतलब जो भी पेंट हो, मतलब पेंट लगने के बाद दीवार में हल्की सी चमक आती है। दूसरा एंटी फंगस, एंटी एल्गल इसके लिए होता है। एक्रेलिक बेस का है, मतलब ये प्लास्टिक फिनिश है बाहरी दीवारों के लिए, और अंदर के लिए भी ये प्लास्टिक फिनिश ही है। अंदर के लिए जो कंपनी ने दिया है कि कलर फेड नहीं हो सकता, एंटी क्रैक, क्रैकिंग टेक्नोलॉजी इसमें डाल रखी है कि मतलब अगर वॉल पे कहीं भी हल्की फुल्की जो हेयर क्रैक्स वगैरह आती है पुट्टी की, जिससे इसमें ये पेंट फ्लेक्सिबल होके थोड़ा सा फैल जाएगा। दूसरा, कंपनी का कहना है कि इस पेंट की लाइफ जो है लगभग चार से पाँच साल है। कंपनी अपने प्रोडक्ट में तीन साल की वारंटी भी देती है सर्टिफिकेट के साथ, बट इसकी लाइफ चार से पाँच साल है। अगर आपकी वॉल पे सीलन नहीं आ रही है, अगर सीलन आ रही है तो बहुत महंगे पेंट भी लगाएंगे तो इतना नहीं चल पाता। अगर आपकी वॉल परफेक्ट है और सीलन नहीं आ रही है तो लगभग चार से पाँच साल तक बहुत आराम से चलना है।
कहाँ कहाँ इसको लगा सकते हैं दोस्तों? ये इसको इंटीरियर में भी लगा सकते हैं और एक्सटीरियर में लगा सकते हैं। इंटीरियर के लिए इंटीरियर के लिए Interior Promise आता है और अंदर के लिए बाहर के लिए प्रॉमिस एक्सटीरियर आता है। दोनों में सीन प्रोडक्ट प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है, मतलब चमक दोनों में पाया जाता है। कवरेज की अगर बात करें दोस्तों, इसकी कवरेज एक लीटर में मान के चलिए बाहर के जो पेंट होते हैं उसे 50 से 80 स्क्वायर फीट एरिया कवर करता है। 50 से 80, 50 से 80 स्क्वायर फीट पर लीटर डबल कोट में कवर देता है। और अंदर की बात करें तो 100 से 120, 100 से 120 स्क्वायर फीट पर लीटर डबल कोट कवरेज देता है। कई जगह डार्क शेड में जो कवरेज होती है वो आ, कमाती है, क्योंकि डार्क शेड में हमें 3 से 4 कोट करना पड़ता है, ठीक है। कलर की बात करें तो कलर इसमें बेसिस सारे आते हैं, डार्क शेड भी इसमें आपको मिल जाते हैं, लगभग 2000 से 2500 शेड बहुत आसानी से बन जाते हैं इसमें। शेड के लिए इसमें आपको जो भी इसकी कॉस्टिंग होती है उसमें कलरिंग कॉस्ट एक्स्ट्रा होती है। जिस जगह से भी आप लेंगे आपको दुकानदार आपको जो है डीलर आपको बताएगा कि कितना कलर मिल रहा है। जितना आप लाइट लेंगे उतना कम, जितना डार्क लेंगे उतना ज़्यादा इस पर कलर ऐड होगा, ठीक है, उतने कलर का रेट ऐड होगा। और कलर जो है इसके जो थोड़े ब्राइटर तो आते ही हैं, और जब लगने के बाद जैसे जैसे बहुत से पेंट होते हैं कई कोट लगाने में भी नीचे का झलकता रहता है, बट ये दो कोट में अगर लाइट शेड है तो बहुत अच्छे से छाप लेता है और नीचे वाली नीचे वाला जो भी हो रखी रहती है गंदगी वो दिखता नहीं है। दूसरा इसमें डाइल्यूट हम लोग पानी करते हैं, इसको पतला करने के लिए जो इसमें मिलाते हैं वो पानी मिलाते हैं, कोई तारपीन तेल कोई ऐसा चीज़ नहीं, इसमें पानी मिलाया जाता है। एक लीटर में लगभग 400 ग्राम पानी मिलाया जाता है, 300 से 400 ग्राम पानी मिलाया जाता है। डार्क शेड में 200 से 300 ग्राम पानी मिलाया जाता है, बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं मिलाया जाता। इसको हम रोलर, ब्रश और स्प्रे तीनों से कर सकते हैं बहुत आसानी से। अगर रोलर से करना है या ब्रश से करना है, स्प्रे से करना है। अब बात करते हैं इसका लगाने का तरीका। दोस्तों पहले हम बात करते हैं एक्सटीरियर, बाहर कैसे लगाते हैं। बाहर लगाने का दो तरीका है, एक तो बिना पुट्टी के, दूसरा बिना और पुट्टी के साथ। अगर हम लोग साफ-साफ कहते हैं, अगर हम लोगों को वॉल में नई वॉल है और हमें पुट्टी करा के करना है तो सबसे पहले हमको प्राइमर लगाना है एक कोट, प्राइमर कोट लगाने के बाद फिर पुट्टी लगानी है दो कोट, और दो कोट पुट्टी लगाने के बाद फिर प्राइमर लगाना है। ये एक कॉन्सेप्ट होता है, सभी ज़्यादातर कंपनियां करती हैं, प्राइमर पुट्टी प्राइमर का एक कॉन्सेप्ट होता है। इसके बाद इसकी अच्छे से मजाई करने के बाद और हम लोग इस पर दो कोट बाहर का पेंट लगाएंगे, एक्सटीरियर प्रॉमिस सीन, जो कि बहुत आराम से लग जाएगा। पहला कोट से दूसरे कोट में हमें लगभग छः घंटे का समय देना है। जैसे पहला कोट हमने किया, उसके बाद हम छः घंटे के बाद दूसरा कोट करें, ठीक है। फिर उसके बाद अगर हम पहले पेंट हो रखा है, जैसे हमारा पहले पेंट हो रखा है, अगर आपको वारंटी कंपनी की चाहिए तो आपको पहले प्राइमर कराना ही पड़ेगा इसी कंपनी का, मतलब ड्यूलक्स का ही प्राइमर कराना पड़ेगा, कोई भी प्राइमर आप कराइए। बट आप अगर वारंटी के चक्कर में नहीं पड़ना चाहते तो सफाई करके पुराना पेंट की रिपेयरिंग करके अच्छे से उसको रिपेयरिंग बना के जहाँ पे बहुत ज़्यादा ख़राब है उसको ठीक ठाक करके उसको प्राइमर वगैरह लगाने के बाद डबल कोट लगा सकते हैं पानी मिक्स करके। और इसमें आपको ये चीज़ ध्यान देना है कि जैसे पहला कोट लगाएँ और दूसरे कोट में छः घंटे का समय दें और पेंट जो यूज़ करें, जो इसमें पानी मिल जाता है, जब पेंट में पानी मिल जाता है तो उसको हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा चौबीस घंटे के अंदर इस्तेमाल कर रहे हैं। होता क्या है कि बहुत से पेंटर क्या कहते हैं, पेंट एक बार बना दिया उसको महीनों रखा है, चल रहा है वो, और फिर बच जाने के बाद ढक्कन बंद करके रख दिया। लेकिन ऐसा नहीं करना, ऐसा करने से पेंट में बैक्टीरिया पड़ने लग जाते हैं और बैड स्मेल की प्रॉब्लम आने लग जाती है। अब बात करते हैं इंटीरियर का पेंट कैसे लगाना है। इंटीरियर का पेंट भी लगाना बहुत आसान है। अगर हमारी ऑलरेडी पहले पेंटिंग हो रखी है, फिर से हमें उस पर केवल रिपेंटिंग करनी है, कुछ नहीं करना है, डिब्बे को खोलना है, इसमें एक लीटर में वो 400 ग्राम पानी मिक्स करना है, अच्छे से फिट लेना है उसको। फिटने के बाद हम ब्रश, रोलर या उससे लगाना है। करने से पहले हम अपने वॉल की रिपेयरिंग, जो भी जनरल रिपेयरिंग है वो उसको कर लेना है। करने के बाद इसको हमें दो कोट लगाना है, एक कोट से दूसरे कोट में छः घंटे सूख, मतलब सूखने का समय देना है। छः घंटे सूखने का मतलब ये होता है कि कि पहला कोट जब अच्छे से सूख जाएगा तो दूसरा कोट इसमें बहुत अच्छे तरीके से लगेगा। तो ये हो गया लगाने का तरीका। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों कि इसमें कुछ क्या सावधानियाँ हैं। कोई सावधानियाँ नहीं है, इसको लगा सकते हैं आराम से, अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। बट यही सब जो छोटी मोटी चीज़ें हैं कि हमें लगाने से पहले डिब्बे को अच्छे से मिक्स कर लेना है, पानी को अच्छे से फेंट लेना है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं मिला देना है इसमें, बहुत कम नहीं, बहुत कम मिलाएंगे तो ब्रश के निशान आपको दिखाएंगे, बहुत ज़्यादा मिलाएंगे तो बहुत पतला सा चढ़ेगा। तो ये सब चीज़ों को ध्यान रखना है कि जितना इस डिब्बे में लिखा हुआ और बहुत अच्छे से जानकारी चाहिए, प्रॉपर तरीके से डिब्बे में यहाँ हर चीज़ लिखा हुआ है, किस तरीके से लगाना है, क्या चीज़ करना है, सब कुछ यहाँ पे लिख रखा है कंपनी ने। और मतलब ज़्यादातर लोग इसको पढ़ते ही नहीं हैं, वो पेंटर से ही पूछते हैं, कॉन्ट्रैक्टर से ही पूछते हैं। अगर आप अपने नॉलेज के लिए भी चाहते हैं, मतलब अगर आप ठीक है आप पेंटर नहीं हैं, आप कंज्यूमर हैं, आप उसको लगा रहे हैं, तो आपको ये जानकारी चाहिए कहाँ ढूंढें, कोई ज़रूरत नहीं है नेट पर ढूंढने की, कोई ज़रूरत नहीं है कंपनी का लिटरेचर। आपने डिब्बा उठाया, यहाँ पूरा लगा है, कैसे लगाना है, कैसे यूज़ करना है, ये बस। दूसरा कंपनी का कहना है कि इसको कुछ आजकल पेंट में एक्सपायरी भी आ गई है, तो इसमें एक्सपायरी डेट को भी देखना बहुत ज़रूरी होता है, कब तक ये पेंट चल जाएगा, कब तक इसको हमें ख़त्म करना है। तो डिब्बे में जैसे अभी इस इस डिब्बे में जो भी एक्सपायरी बेस्ट बिफोर लिखा है आठ दो हज़ार छब्बीस, मतलब आज तेईस, तीन साल साढ़े तीन साल का से पुराना डिब्बा नहीं होना चाहिए। तो ये सब भी चीज़ें अब आ गई है। दोस्तों एक चीज़ और ध्यान देना है कि बहुत से लोग कई बार ऐसा पूछते हैं कि एम आर पी इसमें कम लिखी है और डीलर हमसे ज़्यादा पैसा ले रहा है। उसका कारण क्या होता है कि एम आर पी कम लिखी है और पैसा ज़्यादा ले रहा है, तो उस कंडीशन में वो ज़्यादा लेगा पैसा जब इसमें वो कलर टिंट करेगा। मान लीजिए ये आपको मिल, इसकी एम आर पी मान लीजिए आ रही है तीन सौ पचास रुपये। अब तीन सौ पचास रुपये की एम आर पी है और उसमें एक सौ पचास का कलर गिर रहा है, तो वो जोड़ के एक सौ पचास जोड़ के पाँच सौ रुपये आपसे वो लेगा, लेकिन इसमें तीन सौ पचास ही लिखा रहेगा। तो जो भी कलरिंग कॉस्ट होती है वो एक्स्ट्रा होती है, इस चीज़ को आप ज़रूर ध्यान दीजिए। और इस चीज़ को ध्यान देने के वजह से कई बार होता है कि डीलर कस्टमर में थोड़ी बहसी बहसा हो जाती है, बट ये आपको क्लियर कर देंगे। पेंट में जो कलरिंग की कॉस्ट होती है वो अलग है होती है। डीलर के जो जिस मशीन से वो कलर बनाता है उसमें सबसे पहले दिखा देता है कि कितने रुपए का कलर इसमें ऐड कर रहा है। दोस्तों बात करेंगे कितने रुपए लीटर पड़ता है, तो ये इसकी जो एमआरपी है, एक्सटीरियर की एमआरपी एक लीटर में तीन सौ चालीस रुपये लिखी हुई है और Interior की जो है उसमें लिखी है तीन सौ बीस रुपये लीटर। बीस रुपये लीटर का फ़र्क है इंटीरियर से, बीस रुपये लीटर सस्ता है इंटीरियर। अब बात करते हैं कि ये 20 लीटर का ड्रम कितने का मार्केट में मिल जाता है। दोस्तों इजीली मार्केट में ये पैंतालीस सौ से अड़तालीस सौ रुपये के बीच में 20 लीटर का ड्रम मिल जाता है। और थोड़ी बहुत बार्गेनिंग होती है वो डीलर की स्कीम पे और किस तरीके से बेच रहा है, ये चीज़ें कस्टमर का अधिकार है कि वो अपने हिसाब से वो देखे किस तरीके से डीलर को उसको दे रहा है। दोस्तों ड्यूलक्स जो है वो वर्ल्ड की नंबर वन पेंट कंपनी है। प्रोडक्ट इनके बहुत अच्छे आते हैं। इनके मतलब प्रोडक्ट की बात हम ये कर सकते हैं कि इनकी कोई भी मतलब नॉर्मल कैटेगरी का भी प्रोडक्ट ले रहे हैं या हाई कैटेगरी का भी प्रोडक्ट ले रहे हैं, वो बहुत अच्छे, बहुत बेस्ट क्वालिटी के आते हैं। तो आप लोग यूज़ कीजिए। अगर आपने प्रॉमिस सीन लगा रखा है पहले से तो एक बार इसके बारे में बताइए हमें कमेंट बॉक्स में लिख के। अगर आपने नहीं लगा रखा है तो इसको यूज़ करिए। अगर आप पेंटिंग कराने चल रहे हैं, मिड रेंज का आपका बजट है, तो आप इसको यूज़ करिए। यूज़ करिए, कैसा लग रहा है, क्या हो रहा है, इसके बारे में कैसी आपकी राय है तो कमेंट बॉक्स में लिखिए। हो सकेगा तो हम उस पर जवाब भी देंगे। तो आज अपने ब्लॉग में इतना ही रखते हैं। प्रोडक्ट के बारे में जो हमने बताया आपको कि कि किस तरीके से इसको लगाना है, क्या कहते हैं, किस तरीके से लगा सकते हैं, कहाँ करते हैं। तो दोस्तों अगर मेरा ब्लॉग आप लोगों को पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को भी लाइक कीजिए और लोगों को बताइए कि मैंने एक ऐसा पेंट चैनल बनाया है जिसमें कि पेंट से रिलेटेड पेंट कंपनियों के बारे में हम बात करते रहते हैं। आगे आने वाले समय में और भी नए वीडियो लेके आते रहेंगे पेंट और पेंट कंपनियों के बारे में। आज अपने ब्लॉग में इतना रखते हैं। Thank you very much. जय हिंद।